पिंकी जी ने प्रश्न पूछा है, आखिर ये सुनो ससुरजी वेब सीरिज की स्टोरी क्या है, इसमें ससुर और बहू की क्या कहानी बताई गई है जिसकी बहुत चर्चा हो रही है। पिंकी जी, कहानी ऐसे शुरू होती है कि रात का समय होता है, पति पत्नी दोनों बिस्तर पर संबंध बनाने की कोशिश कर रहे होते हैं, पर पति नपुंसक होने के कारण उसमें उत्तेजना नहीं आती और पत्नी गुस्सा हो जाती है और कहती है, जब तुम नपुंसक थे तो क्यों मेरी जिंदगी बर्बाद की, अब मैं अपनी जवानी की प्यास कैसे शांत करूं। और दोनों में लड़ाई होने लगती है। चिल्लाने की आवाज सुनकर ससुर नींद से उठ जाता है और पानी पीने के लिए जा रहा होता है, तभी बहू बेडरूम से बाहर निकल जाती है और आंगन में ही ककड़ी के सहारे हस्तमैथुन करने लग जाती है और ससुर उसे देख लेता है। बहू भी ससुर को देखकर हड़बड़ा जाती है और ककड़ी फेंककर वहां से चली जाती है। ससुर उस ककड़ी को उठाता है और बहुत ही हवस भरी तरीके से उस ककड़ी को सूंघ कर खा लेता है। अगले दिन सुबह जब बेटा काम पर चला जाता है तब ससुर अपने नौकर बिरजू को मालिश करवाते वक्त जानबूझकर जोर जोर से बोलता है कि मैं जवानी में बहुत बड़ा पहलवान था और बहुत ताकत है मुझ में, एक बार किसी को पकड़ लेता हूँ तो मसल कर रख देता हूँ, बहुत जोश है मुझ में। बहू इस बात को सुनकर हंसती है कि ससुर क्यों इतने बड़े बड़े डिंगे मार रहा है। फिर ससुर नौकर बिरजू को बाजार में सब्जी लाने भेजता है और कहता है आराम से देर से आना, और बहू को आवाज लगाता है और बहू को कहता है कि मेरे सर की मालिश कर दो। बहू ससुर के सर की मालिश करने लग जाती है। तभी ससुर उसे बाहों में लेकर चूमने लगता है और दोनों संबंध बना लेते हैं और बहू भी खुशी से ससुर का साथ देती है। और अचानक नौकर बिरजू आ जाता है और दोनों को संबंध बनाते देख लेता है और खुद को रोक नहीं पाता और हस्तमैथुन करने लग जाता है। फिर रोज यह सिलसिला चलते रहता है। बेटा काम पर जाते ही बहू ससुर का खेल शुरू हो जाता है और नौकर देखकर हस्तमैथुन करता है। एक दिन जब बाप बेटे दोनों चाय पी रहे होते हैं तब बहू को उल्टी आती है तो ससुर डॉक्टर को बुला लेता है। डॉक्टर बहू को चेक करने के बाद कहती है, बधाई हो, आपकी बहू माँ बनने वाली है। तभी पति बेहोश हो जाता है और जब उसे होश आता है तब वो चीखने लगता है कि यह औरत चरित्रहीन है, किसी और से संबंध बनाकर आई है। जब मैं नपुंसक हूँ तो बाप कैसे बनूंगा, जब मैंने कुछ किया ही नहीं तो ये माँ कैसे बनी। मैं इस पर धोखाधड़ी का केस कर दूंगा, पुलिस बुला लूंगा। तब बहू कहती है, ससुर जी आप कुछ कहते क्यों नहीं? तो ससुर कहता है कि बेटा बहू को माँ मैंने बनाया, तू खामोश बैठ, इसी में तेरी भलाई है, नहीं तो सबको पता चल जाएगा कि तू नपुंसक है और तेरी कोई इज्जत नहीं करेगा, लोग तुझ पर थूकेंगे, तुझे दूसरी बीवी भी नहीं मिलेगी और जो है वो भी चली जाएगी, इसलिए ये बच्चा पैदा होने दे, इससे तेरी इज्जत भी बनेगी और लोग तुझे मर्द भी समझेंगे और बहू का और मेरा जैसा चल रहा है वैसा चलने दे, इसमें सबकी भलाई है। और बहू भी इस बात को एग्री करती है और कहती है कि हाँ, जो प्यार तुम मुझे नहीं दे सकते वो मुझे ससुर जी दे रहे हैं, तो इसमें बुराई क्या है।
और बेटा सर पकड़कर बैठ जाता है और नौकर बिरजू चुपके से बहू को देखकर हंसता है और बहू भी उसे देखकर हंसती है। और कहानी में ट्विस्ट ये होता है कि वो बच्चा नौकर बिरजू का होता है, क्योंकि ससुर संबंध बनाते वक्त जल्दी थककर दूसरे कमरे में सो जाता था। तब नौकर बिरजू मालकिन के साथ संबंध बनाकर उसे पूरी तरीके से संतुष्ट करता था और यह राज किसी को नहीं पता होता और वेब सीरीज खत्म हो जाती है। तो पिंकी जी, यह थी कहानी सुनो ससुरजी वेब सीरिज की। आजकल ऐसे वेब सीरीज के वजह से समाज का माहौल खराब हो रहा है। जिस रिश्ते का आदर होना चाहिए, इन वेब सीरीज में उसी रिश्तों को घटिया तरीके से दिखा रहे हैं। हम आशा करते हैं आपको यह कहानी समझ आ गई होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह के वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहे। धन्यवाद।